गए शुक्रवार को लखनऊ शहर में एक गंभीर हत्या हुई कमलेश तिवारी की। कमलेश तिवारी अखिल भारतीय हिंदू महासभा के एक लीडर थे। 2015 में जेल भी जा चुके हैं भड़काऊ भाषण को लेकर।
ये जमीन हिंदुओं की है, मुसलमानों को भारत खाली करना होगा।
बहुत सारे नफरत भरे लेख वगैरह वो करते रहते थे अलग अलग धर्मों के बारे में, इस्लाम धर्म के बारे में। हत्या हो जाती है, अफसोस की बात है, कोई अपने उनके घर आता है, मिठाई के डब्बे लेकर आधा पौना घंटा बैठता है, उनकी हत्या होती है। चंद घंटों में गिरफ्तारियां हो जाती हैं। तीन लोग सूरत से पकड़े जाते हैं गुजरात एटीएस से तालमेल के बाद, और उत्तर प्रदेश के director general of police Singh साहब कहते हैं कि ये 2015 में लेकर जो भड़काऊ भाषण के बाद उनके सर पे एक फतवा डाला गया था, उसको लेकर वो लोगों ने हत्या करवाई। और ये कत्ल और हत्या को लेकर और दो तीन चीज़ें सामने आई हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक की डीजीपी साहब वगैरह कह रहे हैं कि इस्लाम मुस्लिम आतंकवादियों का काम है। वही लखनऊ पुलिस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है कल परसों रात को, जहाँ पे ये दिखाया जाता है कि खालसा होटल, लखनऊ के खालसा होटल में ठहरे हुए लोग, जिसकी सीसीटीवी कवरेज भी आजकल टीवी चैनलों पे दिखाई जा रही है, उसमें एक लाल और भगवा रंग के कुर्ते नाम के और एक महिला वहाँ पे सीसीटीवी पे नज़र आती है। उनके चेहरे पे तो कोई हम दाढ़ी वाड़ी नहीं देखे जो पहले हमको दिखाई गई जब सूरत में गिरफ्तारी हुई। वो एक सवाल। दूसरा एक सवाल बहुत अहम है जो परिवार उठा रहा है कि लखनऊ में हत्या हुई, शनिवार के दो बजे सुबह तक कई घंटों तक उनको बॉडी नहीं हाथ में आती। कुसुम तिवारी उनकी माताजी बार बार कह रही है क्या क्या हमारे बेटे के शरीर पे भी हमारा हक नहीं है क्या? जब बॉडी दी जाती है तो पुलिस फैमिली को, कुटुंब को, परिवार को लखनऊ के स्मशान घाट में अंतिम क्रिया नहीं करने देती। जबरन वही क्रिया कमलेश तिवारी की सीतापुर में कई किलोमीटर की दूरी पे एक छोटे से स्मशान घाट में होती है। इस पे भी परिवार को बहुत बड़ा दुख है। कुसुम तिवारी जी कहती हैं कि हमको खींच खींच के लेके गए लेके गए मुख्यमंत्री जी के पास, हालांकि हमारे तेरह दिन के लिए हिंदू समाज में हम बाहर घर से नहीं निकलते। हत्या के बाद पुलिस जल्दबाजी करके, प्रशासन जल्दबाजी करके ये दिखाना चाहती है कि इस्लामिक आतंकवादियों ने ये हत्या करवाई।
को आरोपी है अम्मा?
भाई खेल है। शिव कुमार गुप्ता, भारतीय जनता पार्टी के नेता।
परिवार ये कह रहा है कि आप बार बार हिंदू बना मुसलमान मामला क्यों बना रहा है बना रहे हैं। मामला सीतापुर के एक मंदिर को लेकर था, एक विवाद को लेकर था। वहाँ पे एक गुप्ता नाम के कोई, एस गुप्ता नाम के कोई भारतीय जनता पार्टी के लीडर थे, वो माफिया डॉन है, उन्होंने करवाई। सच झूठ तो जांच एजेंसीज ही बता सकती है, सच झूठ पे हम नहीं जा रहे। हम ये सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि बार बार क्या टेलीविज़न चैनल को ये अधिकार बनता है कि इस तरह के सवाल करें? क्या अगर खूनी या कत्ल करने वाले लोग अगर मुसलमान ठहराए जाएंगे तो क्या आप इस्लाम मुर्दाबाद जैसे स्लोगन देंगे या नहीं देंगे? इस तरह के घटिया घटिया सवाल आज चैनल्स पे दिखाए जा रहे हैं। कमलेश तिवारी की हत्या एक और बहाना बन गया है जहर उगलने के लिए। सोशल मीडिया, twitter पे हैशटैग शनिचर से लेकर आज तक इस्लाम और मुसलमान के खिलाफ न सिर्फ जहर उगल रहे हैं, मगर धमकियां भी दे रहे हैं। ये हत्या के कुछ दिन पहले बंगाल के मुर्शिदाबाद में एक इंसान, उनकी बीवी और आठ साल के बच्चे की हत्या हुई। अचानक आपके भारतीय जनता पार्टी के स्पोक्स पर्सन और केंद्र एक मंत्री टीवी पे जाके बोलते हैं कि rss की वर्कर की हत्या हो गई है। फैमिली डिनाई करता है, परिवार डिनाई करता है कि ये rss के वर्कर नहीं थे, हम पॉलिटिक्स से जुड़े हुए नहीं हैं। दस दिन के बाद जब गिरफ्तारी होती है तो पता चलता है कि बेहरा नाम के कोई इंसान की गिरफ्तारी हुई है, कुछ पैसों का मामला था, कुछ आपसी डिस्प्यूट था, कुछ निजी डिस्प्यूट था, मगर वक्ता जो है सरकार के, वो प्रवक्ता बार बार ये हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, ताकि आप और हमारे दिल में नफरत के सिवाय कोई बात ना आए, हम नौकरियों की बात ना करें, हम बेरोज़गारी की बात ना करें, हम पीएमसी बैंक की बात ना करें, हम आरे कॉलोनी के तीन हज़ार झाड़ की कटवाई की बात ना करें, हमारे जन जंगल के साथ आदिवासियों की ज़मीन के साथ हो रहा है उसकी बात ना करें। कश्मीर में पाँच अगस्त के बाद एक सौ पच्चीस प्रोजेक्ट्स क्लियर हो गए हैं और दो सौ सत्रह जंगल की ज़मीन काटी अब जाएगी प्रोजेक्ट्स के लिए। ये सवाल हम न करें, बस नफ़रत के घेरे में फंसे रहे, इसीलिए गोदी मीडिया अपना काम कर रही है। सवाल है कि आप और हमको क्या करना है। शुक्रिया।